मंच पे मौजूद हमारे दिल्ली के उपमुख्य मंत्री और शिक्ष्य मंत्री श्री मनीश सिसोरिया जी मेरे सभी विधायक साथीगन, यहाँ पे आएवे मेरे कांसिलर साथीगन, हमारे अधिकारीगन, सभी टीचर्स, प्रिंसिपल्स और प्यारे प्यारे बच्चों, स्कूल में आके, इतना शांदार स्कूल, मुझे नहीं लगता कि भारत के इतिहास में पहले, इतना शांदार सरकारी स्कूल हमारे देश में कहीं भी बनाया गया होगा, शायद 75 साल में पहली बार सरकारी स्कूल इतना शांदार बनाया गया है, और दिल्ली में जिस तरह से सरकारी स्कूलों का पूरा काया कल्प हो रहा है वो एक पूरे देश के लिए बेंचमार्क बनता जा रहा है जहां पूरे देश में धीरे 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 हवा ये बहने लगी थी कि सरकारी स्कूल तो सरकार चला नहीं सकती सरकारी स्कूल तो बेकार हैं, सरकारी स्कूल तो प्राइवेट को दे देने चाहिए हैं दिल्ली में जब हमारी सरकार बनी तब भी ऐसी बाते होती थी वो पूरी हवा अब उल्टी बहने लगिया है कि सरकारी स्कूल प्राइवेट से ज़्यादा अच्छ है ये अपना स्कूल आफ स्पेशलाइजड एक्सिलेंस है ये एक नया कॉंसेट दिल्ली में शुरू किया गया है कि स्पेशल एजुकेशन टॉपिक्स पे हर बच्चे के अंदर भगवान ने कुछ ना कुछ कला दे के भेजिये भगवान ने कुछ ना कुछ हर बच्चे को स्पेशल बनाया है कोई मैट्स में अच्छा होता है कोई केमिस्टरी में अच्छा होता है कोई किसी चीज में अच्छा होता है सो अलग-अलग बच्चों की प्रतिभा को उभारने के लिए अलग-अलग specialized schools बनाये जा रहे हैं subjects के उपर इस school में जैसा अभी शिक्षा मंत्री जी ने बताया हमें engineering, medical, humanities और 21 सदी की skills high-end skills जैसे artificial intelligence है, IT है, computer है इनकी training दी जाएगी, इनकी पढ़ाई करवाई जाएगी तो इन चेत्रों में जिन बच्चों का interest है वो बच्चे यहाँ पे admission लेंगे आठवी के बाद admission होगा नौवी, दस्वी, ग्यार्वी, बार्वी, चार classes होगी यहाँ पे आज सारे साथवी के बच्चे आएं बता रहे थे तो अभी आठवी में अच्छे से पढ़ना था कि यहाँ पे admission हो यहाँ admission होना बड़ा मुश्किल है मैं अभी शिक्षा मंतरी जी से बात कर रहा था पूरे दिल्दी में इस तरह के हमारे 30 से ज़्यादा स्कूल हैं Specialized Excellence के उनमें इस बार 4400 सीटों पे entrance है